Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
दोस्तों, इस समय जो सीज़न चल रहा है ना, इसमें जुकाम, खांसी, इन्फेक्शन और बुखार वगैरह बहुत आम सी बात है, हर घर में हो रहा है और ये सब चीज़ें इन्फेक्शन से बड़ी जल्दी फैलती हैं। डॉक्टर के पास दिखाने जाते हैं तो वो बहुत तरह की दवाइयाँ देता है। आपको बता रही हूँ यहाँ पर घर पर इम्यूनिटी बढ़ाने वाला, खांसी और जुकाम से निजात दिलाने वाला kadha. सबसे पहले कोई चाय वाला भगोना ले लीजिए, कोई भी पैन ले सकते हैं। इसमें डालेंगे दो कप पानी। पानी में डालेंगे अदरक का टुकड़ा। अदरक को बिल्कुल पतला पतला करके डालना है या छोटा छोटा काट सकते हैं, कूटना या कद्दूकस नहीं करना है। एक लोगों के लिए बन रही है तो एकदम पतला सा हमने अदरक का एक चिप्स जैसा इसमें डाला है। एक लोगों के लिए बस चार से पाँच जाएगी इसमें काली मिर्च, दो जाएंगी लौंग, एक जाएगी हरी वाली इलायची यानी छोटी इलायची। इलायची को थोड़ा सा कूट दिया है हमने क्योंकि इलायची बंद होती है। और अब इसे हम पकने देंगे। तो दो कप पानी लेना है एक लोगों के लिए। दो कप पानी को तब तक पकाना है इस kadha को जब तक कि ये एक कप ना रह जाए। इसे आप दिन में जो है दो बार भी ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच तुलसी के पत्ते। तुलसी की पत्तियां आप थोड़ी ज़्यादा डाल सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं है। तुलसी का रस वैसे भी गले के लिए, खराश के लिए, जुकाम वगैरह के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं इसे थोड़ा मीठा बनाने के लिए। शक्कर बिल्कुल भी न डालें। इसे हम अच्छे से पकाएंगे। kadha का मतलब ही होता है काढ़ना यानी धीरे धीरे पकाना। तो जब ये आधा रह जाए, यहाँ पर मैंने एक लोगों के लिए बताया है, अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो सारी चीज़ों की मात्रा को उस हिसाब से बढ़ा दें। अब यहाँ पर हम kadha को छान लेंगे एक कप में। ये kadha आप दो से तीन बार बना करके ले सकते हैं दिन में। अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो जो अदरक और तुलसी का ये kadha होता है इम्यूनिटी के लिए बहुत ही अच्छा होता है, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। जो आपको खांसी वगैरह है उससे निजात दिलाता है, आपके गले को आराम पहुंचाता है, सर्दी जुकाम और इन्फेक्शन से भी बचाता है। लेकिन अगर आपको ज़्यादा दिक्कत है तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर आपको थोड़ी दिक्कत है या फिर डॉक्टर के पास से अगर आप दवा भी ले आएँ तो भी आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। ये जो बचा हुआ है इसे आप फेंकें नहीं, दोबारा में आप इस्तेमाल करें जब दोबारा kadha बनाएं। लेकिन आप अगली बार जो इसमें इंग्रेडिएंट या सामग्री डालें उसे जस्ट आधा आधा डालें, क्योंकि अभी इसमें काफ़ी सारा अदरक और बाकी सारी चीज़ों में काफ़ी बाकी है, अभी बहुत सारा अर्क। और अब इसे हम मीठा करने के लिए डालेंगे। इसमें मीठा करने के लिए नहीं, इसे और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव करने के लिए, मीठा के लिए मैंने आपको गुड़ बताया था, इम्यूनिटी मजबूत करने के लिए और साथ ही साथ इसे एक टेस्ट देने के लिए हम इसमें डाल सकते हैं आधा चम्मच शहद।
शहद जो है बहुत ही फ़ायदा करता है। जब भी खांसी आती है, कफ़ होता है तो गले में बहुत ही दर्द होने लगता है, खराश होने लगती है। तो ऐसे में जो है बहुत पुराने समय से जो है इसका इस्तेमाल होता आ रहा है शहद का खांसी वगैरह के लिए, गले की दिक्कत तो दूर करने के लिए। अच्छे से इसे मिला दें। शहद को जब मिलाएं तो इसे हल्का गर्म होना चाहिए और इसे थोड़ा गर्म गर्म ही पिएं। जिस तरह चाय पीते हैं, चाय काफ़ी गर्म होती है, आप इसे थोड़ा सा ठंडा भी पी सकते हैं। तो बस इसे आप रात को सोते समय भी ले सकते हैं, दिन में किसी भी वक्त ले सकते हैं। दो से तीन बार आराम से आप इसे पी सकते हैं। जो भी हमने इसमें चीज़ें इस्तेमाल की हैं, मसाले वगैरह, वो उनकी तासीर थोड़ी गर्म होती है तो बहुत ज़्यादा ना डालें, जितना मैंने बताया है उतना ही डालें। तो ये आपका जो काढ़ा है, immunity booster kadha, जुकाम और खांसी से बचाने वाला काढ़ा, वायरल से बचाने वाला काढ़ा है। ये बहुत ही जो है ये काढ़ा फ़ायदेमंद होता है। आप घर में किसी भी दिक्कत हो आप उसे दे सकते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें दोस्तों, सब्सक्राइब करें इसी तरीके की यूज़फुल वीडियोस के लिए।